Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, हम अपने चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़। तो इस वीडियो से पहले भी हमने इसके बहुत से पार्ट्स को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो अभी आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। बाकी आपको व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उनको भी आप विजिट कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता देता हूं, अगर अभी तक आप हमारे जो PGT Hindi और LT TET के लिए न्यू बैच बिठाए जा रहे हैं उनसे नहीं जुड़े हैं तो उनके साथ भी जुड़ सकते हैं। आपको वहां पर अच्छे से LT TET और PGT Hindi की प्रिपरेशन करवाई जाएगी। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ किस तरह से हमारे कोर्सेज हैं, किस तरह से आप उनको ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, आप में से कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जो H P L T TET की तैयारी करना चाहता है तो वह हमारे न्यू बैच के साथ जुड़ सकता है। हमारा new batch L T TET के लिए 25 जुलाई 2023 से शुरू होने वाला है। यहाँ पर आपको संपूर्ण LT TET की तैयारी करवाई जाएगी। जो भी LT TET Hindi साहित्य से संबंधित होगा संपूर्ण करवाया जाएगा। यहाँ पर आपको ये पता ही होगा कि जो LT TET है यहाँ पर डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, डेढ़ सौ में से हिंदी के होते हैं एक सौ बीस, तो आपको संपूर्ण एक सौ बीस कवर करवाया जाएगा। अगर ढंग से आप पढ़ोगे या फिर अगर पहले के स्टूडेंट्स की बात करें तो वो LT TET की अगर बात करते हैं तो 120 में से 110 100 नंबर इजीली ले आते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पर संपूर्ण हिंदी साहित्य करवाया जाएगा, आपका एक भी पोर्शन यहाँ से नहीं छूटेगा। तो अगर इंटरेस्टेड हो तो यहाँ पर जो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है eight two one nine three one two one two nine, यहाँ पर व्हाट्सएप करिए और इस कोर्स से संबंधित जो भी आपको जानकारी चाहिए होगी वो यहाँ पर आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए इसके पश्चात PGT Hindi की भी जानकारी आपको दे देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, जो PGT Hindi का जो हमारा न्यू बैच बैठेगा, वैसे तो ये शुरू हो चुका है 16 जुलाई 2023 से। अगर आप में से कोई ऐसा कैंडिडेट है जो PGT Hindi की प्रिपरेशन करना चाहता था तो जल्द से जल्द वो एनरोल हो सकता है हमारे साथ, और आपको सारे के सारे जो लेक्चर हैं अब तक हो चुके हैं वो भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और जो अगर आप नए सिरे से कोचिंग लेना चाहते हो PGT Hindi की तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। इसके संबंध में भी यहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जो यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर दिया गया है eight two one nine three one two one two nine, इस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो और सारी जानकारी जुटा सकते हो। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं अपने आज के लेक्चर को। तो आज की इस लेक्चर में हम लगभग पचास प्रश्नों को देखेंगे, सारे के सारे महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो ध्यान से पहले प्रश्न को पढ़िएगा, फिर इसके उत्तर लगाइएगा। बाकी आपको जो भी महत्वपूर्ण तथ्य मुझे लगेंगे बताने चाहिए वो आपको बता दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं लेक्चर को। पहला प्रश्न है, साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्ति का इतिहास है, ये कथन किसका है? तो चार विकल्प जो यहाँ पर दिए गए हैं इनमें जो सही हो जाएगा कि जो साहित्य का इतिहास जनता की चित्तवृत्ति का इतिहास है, ये कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का होगा। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है आलोचकों के तौर पर काफ़ी महत्वपूर्ण है और चिंतन जगत में इनका प्रमुख स्थान है।
अगला प्रश्न है दो, इतिहास के प्रति भारतीय दृष्टिकोण किस प्रकार का रहा है? तो इतिहास के प्रति भारतीय दृष्टिकोण रहा है आदर्शमूलक एवं अध्यात्मवादी। विकल्प ए यहाँ सही होगा। फिर अगला प्रश्न है तीन, इसमें क्या पूछा गया है? हिंदी साहित्य की भूमिका के लेखक कौन है? तो जो हिंदी साहित्य की भूमिका है ये इतिहास ग्रंथ लिखा गया था आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा। समय इसका 1940 हो जाएगा। अगला प्रश्न चार, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? जो हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का सूत्रपात किया गया था तो ये गार्सा दत्तासी के द्वारा किया गया था। इन्होंने फ्रेंच भाषा में अपने इतिहास को लिखा, जिससे हिंदी साहित्य में इतिहास लिखने की परंपरा शुरू हो जाती है। अगला प्रश्न है पांच, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए। तो ऊपर ही हमने आचार्य रामचंद्र शुक्ल को देखा था, तो इसके पश्चात देखिए इनके इतिहास ग्रंथ का नाम पूछा गया है, तो यह है हिंदी साहित्य का इतिहास, समय इसका उन्नीस सौ उनतीस हो जाएगा और इसे काशी नागरिक प्रचारणी सभा के द्वारा प्रकाशित किया गया था। ये भी पूछा जाता है, इसलिए महत्वपूर्ण होगा। अगला प्रश्न है, इनमें से असत्य कथन कौन सा है? तो जो असत्य कथन यहाँ पर होगा तो वो होगा विकल्प डी, हिंदी साहित्य का आदिकाल डॉक्टर नगेंद्र की रचना है। तो जो हिंदी साहित्य का आदिकाल है ये डॉक्टर नगेंद्र की रचना ना होकर किसकी है? तो ये आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना हो जाएगी। बाकी जो यहाँ पर सत्य कथन है इसे भी देख लेते हैं। शुक्ल जी का इतिहास ग्रंथ सन उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था, बिल्कुल सही है। गार्सा दत्तासी हिंदी साहित्य के इतिहास के प्रथम लेखक हैं, ये भी सही हो जाएगा। शिव सिंह सरोज में लगभग एक हज़ार कवियों का विवरण है, तो ये भी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है सात, इनमें से अशुद्ध जोड़ा छांटिए। तो जो यहाँ पर अशुद्ध जोड़ा हो जाएगा तो वो पहले से ही देख लेते हैं। जो राजस्थानी भाषा और साहित्य मोतीलाल मनेरिया का होगा, बिल्कुल सही है। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त का होगा, सही है। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास तो ये सर जॉर्ज ग्रियर्सन का नहीं होगा, किसका होगा ये? तो जो हमारा हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास है ये गणपति चंद्रगुप्त का ही होगा। बाकी है शिवसिंह सरोज, ये शिवसिंह सेंगर का होगा, समय इसका अठारह सौ तिरासी है। जो ग्रियर्सन का इतिहास होगा the modern vernacular literature of northern Hindustan, इसे अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था, इसका भी ध्यान रखना है। अगला है हिंदी साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास लेखन इतिहास ग्रंथ का रचनाकाल क्या है? तो हिंदी साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास ग्रंथ का रचनाकाल अठारह सौ उनतालीस ईस्वी स्वीकार किया जाता है। तो ये कौन सा है? तो ये फ्रेंच भाषा में गार्सा दत्तासी के द्वारा लिखा गया है। इस्तबार दता इस्तबार दला लित्रेउत्तर एंदु ये हिंदुस्तानी, इसे हिंदी साहित्य के सर्वप्रथम इतिहास के ग्रंथ, इतिहास ग्रंथ के तौर पर जाना जाता है। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया था? अभी आपको बतलाया है कि फ्रेंच भाषा में ये लिखा गया था। अगला प्रश्न है, उस इतिहास ग्रंथ का नाम बताइए जिसमें लगभग पाँच हज़ार कवियों का विवरण संकलित है। तो जो मिश्र बंधु विनोद है, मिश्र बंधुओं के द्वारा इसे लिखा गया है, तो इसमें लगभग पचास पाँच हज़ार कवियों का संकलन किया गया है। और समय इसका देखिए, ये पहले तो ये ध्यान रखना है कि जो मिश्र बंधु विनोद है ये चार भागों में संकलित है। प्रथम तीन भाग इसके 1913 में संकलित किए गए थे और चौथा भाग इसका 1934 के आसपास संकलित किया गया था। प्रश्न संख्या 11 है, हिंदी वीर काव्य के रचयिता कौन है? तो जो हिंदी वीर काव्य के रचयिता हो जाएंगे टिकम सिंह हो जाएंगे, विकल्प सी यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नागरिक प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य के बृहद इतिहास के कुल कितने खंड हैं? तो जो नागरिक प्रचारणी सभा के द्वारा हिंदी साहित्य के बृहद इतिहास को प्रकाशित किया गया है तो ये सोलह खंडों में विभाजित है। प्रत्येक खंड को अलग अलग विद्वानों के द्वारा प्रकाशित करवाया गया था या फिर संपादित या लिखा गया था। फिर अगला प्रश्न क्या ठहरता है यहाँ पर? तेरह। इसमें क्या पूछा गया है? प्रश्न संख्या तेरह में पूछा गया है, नागरिक प्रचारणी सभा काशी द्वारा प्रकाशित हिंदी साहित्य के बृहद इतिहास के छठवें खंड रीतिकाल के संपादक कौन हैं? तो काफी महत्वपूर्ण होगा, तो ये डॉक्टर नगेंद्र थे। ध्यान रखना है, नागरिक प्रचारणी सभा, नागरिक प्रचारणी सभा काशी के द्वारा हिंदी साहित्य के बृहद इतिहास को छापा गया था, ठीक है। और इसके जो देखिए छठवें खंड है, इसके प्रकाशक या संपादक का नाम पूछा गया है, तो ये डॉक्टर नगेंद्र हो जाएंगे। फिर अगला प्रश्न है, कविता कौमुदी के रचयिता कौन है? तो जो कविता कौमुदी है ये रामनरेश त्रिपाठी के द्वारा लिखी गई थी। अगला है, हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन नामक ग्रंथ के लेखक होंगे डॉक्टर नलिन विरोचन शर्मा। अगला प्रश्न है सोलह, इनमें से कौन सी पुस्तक हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है? पहले तो सारी पुस्तकें देख लेते हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका 1940 ये इनकी है। हिंदी साहित्य का आदिकाल उन्नीस सौ बावन ये भी इन्हीं की है। हिंदी साहित्य उद्भव और विकास उन्नीस सौ बावन यह भी हजारी प्रसाद द्विवेदी की ही होगी। तो जो रीति काव्य की भूमिका है ये डॉक्टर नगेंद्र की होगी, इनकी नहीं होगी ये। अगला प्रश्न है सत्रह, कवि वचन सुधा के संपादक का नाम बताइए। तो जो कवि वचन सुधा के संपादक का नाम होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र होगा। समय इसका अठारह सौ अड़सठ के आसपास है। अगला प्रश्न अठारह, पंडित बालकृष्ण भट्ट किस पत्र के संपादक थे? तो जो पंडित बालकृष्ण भट्ट हैं ये हिंदी प्रदीप के संपादक माने जाते हैं। समय इसका अठारह सौ सत्तर ईस्वी होगा। अगला प्रश्न है उन्नीस, प्रजाहितैषी साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो जो ध्यान रखना है, जो प्रजाहितैषी है, पहले तो ये साप्ताहिक पत्र था और ये आपके आगरा से प्रकाशित करवाया जाता था या फिर आगरा से ये निकलता था।
अगला प्रश्न है बीस, उदंत मार्तंड का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो जो उदंत मार्तंड है इसका प्रकाशन होता था कलकत्ता से, जुगल किशोर के द्वारा से निकाला गया था, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है ब्राह्मण पत्र के संपादक कौन थे? तो जो ब्राह्मण पत्र है इसके संपादक माने जाते हैं पंडित प्रताप नारायण मिश्र। अगला प्रश्न है बाईस, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब से प्रारंभ हुआ था? तो जो सरस्वती पत्रिका है इसका प्रकाशन वर्ष माना जाता है उन्नीस सौ ईस्वी को, काफी महत्वपूर्ण है ये पत्रिका। फिर है तेईस, सरस्वती पत्रिका के यशस्वी संपादक का नाम क्या था? तो जो सरस्वती पत्रिका है इसके यशस्वी संपादक का नाम है महावीर प्रसाद द्विवेदी। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसे 1903 से लेकर 1918 ईस्वी तक संभाला था, ये भी ध्यान रखना है। फिर अगला प्रश्न है चौबीस, गणेश शंकर विद्यार्थी कानपुर से कौन सा पत्र निकालते थे? तो जो गणेश शंकर विद्यार्थी है ये कानपुर से प्रताप पत्रिका को निकालते थे। अगला प्रश्न है पच्चीस, दुलारे लाल भार्गव के संपादकत्व में कौन सी पत्रिका लखनऊ से निकलती थी? तो ये निकलती थी माधुरी। अगला प्रश्न है छब्बीस, हिंदी का धार्मिक मासिक पत्र कौन सा है? तो जो हिंदी का धार्मिक मासिक पत्र है ये कल्याण माना जाता है। अगला प्रश्न है कल्याण का प्रकाशन किस नगर से होता है? तो जो कल्याण का प्रकाशन होता है गोरखपुर से होता है। अगला प्रश्न है अट्ठाईस, विशाल भारत के संपादक कौन थे? तो विशाल भारत के संपादक माने जाते हैं बनारसी दास चतुर्वेदी। अगला प्रश्न है उनतीस, विशाल भारत में किस रचनाकार के साहित्य को घासलेटी साहित्य कहा जाता था? तो ये उगर जी के साहित्य को कहा जाता था, ये भी ध्यान रखना है। अगला है इनमें से निराला ने किस पत्रिका का संपादन किया था? तो निराला के द्वारा सुधा नामक पत्रिका का संपादन किया गया था। अगला प्रश्न इकतीस, आगरा से निकलने वाले साहित्य संदेश के संपादक कौन थे? तो आगरा से निकलने वाले साहित्य संदेश के संपादक माने जाते हैं बाबू गुलाब राय। अगला है बत्तीस, इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है? तो जो सुमेलित होंगे पहले तो वो देख लेते हैं। प्रभा कलकत्ता कानपुर से निकलता है, सुधा लखनऊ से, मतवाला पटना से नहीं निकलता है, ये कलकत्ता से निकलता है, कलकत्ता से। विशाल भारत ये भी कलकत्ता से ही निकलता है। अगला प्रश्न है तैंतीस, इनमें से गलत जोड़ा छांटकर अलग कीजिए। तो पहले सही जोड़े देख लेते हैं। जो प्रभा है ये बालकृष्ण शर्मा नवीन के द्वारा प्रकाशित किया जाता था, देवनागर को उमापति दत्त शर्मा के द्वारा, हंस को प्रेमचंद्र के द्वारा, मर्यादा को रामचंद्र शुक्ल के द्वारा नहीं संपादित किया गया है, ये ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है चौंतीस, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन कब से कब तक संभाला? तो 1903 में संभाला था, ये ऊपर ही आपको बताया गया है। अगला प्रश्न है पैंतीस, इनमें से कौन सी पत्रिका छायावाद की समर्थक थी? तो जो माधुरी पत्रिका है ये छायावाद की समर्थक मानी जाती है। अगला प्रश्न है छत्तीस, विशाल भारत किस कवि के प्रति बहुत अनुदार था? तो जो विशाल भारत है ये निराला के प्रति अनुदार माना जाता है।
अगला है, हिंदी भाषा का संस्कार एवं परिमार्जन किस पत्रिका के माध्यम से हुआ? तो ये सरस्वती पत्रिका के माध्यम से हुआ था। अगला है अठतीस, इनमें से भारतेंदु युग की पत्रिका कौन सी है? तो जो कवि वचन सुधा है, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की पत्रिका स्वीकार की जाती है। अगला प्रश्न उनतालीस, इनमें से इनमें से महा, महात्मा गांधी के संपादन में निकलने वाला पत्र कौन सा था? तो ये हिंदी नवजीवन है। अगला प्रश्न है चालीस, माखनलाल चतुर्वेदी के संपादक में निकलने वाला पत्र कौन सा था? तो ये कर्मवीर है। अगला प्रश्न है इकतालीस, कादम्बिनी के संपादक का नाम बताइए। तो राजेंद्र अवस्थी ये कादम्बिनी के संपादक के तौर पर जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है बयालीस, कमलेश्वर किस कहानी पत्रिका के संपादक थे? तो जो सारिका है इसके ये संपादक माने जाते हैं। अगला प्रश्न तरतालीस, डॉक्टर नगेंद्र डॉक्टर धर्मवीर भारती किस साप्ताहिक पत्र के संपादक रहे हैं? तो ये धर्मयुग नामक जो साप्ताहिक पत्र है इसके संपादक रहे हैं। अगला प्रश्न है चौतालीस, राजकमल प्रकाशन की कौन सी पत्रिका डॉक्टर नामवर सिंह के संपादक में प्रकाशित हो रही है? तो ये आलोचना होगी विकल्प भी। अगला प्रश्न है पैंतालीस, जयप्रकाश भारती किस बाल पत्रिका के संपादक रहे हैं? तो ये नंदन के संपादक रहे हैं। अगला प्रश्न है छियालीस, इनमें से निराला किस पत्रिका से जुड़े नहीं थे? तो ये जागरण पत्रिका से नहीं जुड़े थे। अगला प्रश्न है सैंतालीस, उदयन शर्मा किस पत्रिका के संपादक रहे थे? तो ये आपके आलोचना नामक पत्रिका के संपादक रहे हैं। अगला प्रश्न है अड़तालीस, वर्तमान समय में दिल्ली से राजेंद्र यादव किस पत्रिका का संपादन कर रहे हैं? तो ये हंस पत्रिका का संपादन कर रहे हैं। कहाँ से? दिल्ली से। अगला प्रश्न है उनचास, धर्मयुग कहाँ से प्रकाशित होता था? तो ये मुंबई से होता था। अगला प्रश्न पचास, करमवीर का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो ये जबलपुर से होता था। अगला प्रश्न है इक्यावन, इनमें से प्रवृत्ति के आधार पर किया गया नामकरण कौन सा है? तो ये रीतिकाल है। अगला प्रश्न है बावन, रीतिकाल को अलंकृत काल की संज्ञा किसने दी? तो ये मिश्र बंधुओं के द्वारा दी गई थी। अगला प्रश्न है तिरपन, शुक्ल जी ने आदिकाल का क्या नामकरण किया है? तो ये वीरगाथा काल किया गया था। अगला प्रश्न चौवन, किस इतिहास लेखक ने हिंदी साहित्य का प्रारंभ दस पचास से लेकर स्वीकार किया है? तो ये रामचंद्र शुक्ल होंगे। अगला प्रश्न है पचपन, शुक्ल जी ने आधुनिक काल का नाम क्या रखा? तो जो शुक्ल जी थे इन्होंने आधुनिक काल का नाम गद्य काल रखा। तो देखिए दोस्तों, कुछ इस प्रकार से आज का ये लेक्चर रहा। कम समय में मैंने लगभग आपको पचपन प्रश्न करवाए। यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो काफ़ी लाभ होगा आपको। आगे भी इसी तरह के लेक्चर चाहिए, ज़्यादा व्याख्यान तो नहीं होंगे परंतु प्रश्नों की संख्या ज़्यादा होगी, जल्दी जल्दी आपको करवाया करूँगा। ठीक है, इस तरह के लेक्चर चाहिए होंगे तो अवश्य कमेंट करिएगा। बाकी आप हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। तो जाने से पहले आपको फिर से हमारे जो जो ग्रुप चले हुए हैं, पेड बैच चले हुए हैं, उनकी जानकारी दे देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए, जैसा कि आपको पहले ही बताया है, H P P G T Hindi के जो न्यू बैच में एडमिशन लेना चाहता है तो जल्द से जल्द वो एडमिशन ले सकता है। यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर दिया गया है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई और डिटेल चाहिए तो आप संपर्क कर सकते हो।
तो यहाँ पर देखिए ये हमारे प्लेट है। जो भी जुड़ना चाहता है LT TET के न्यू बैच के साथ तो 25 जुलाई 2023 से पहले जुड़ सकता है। 25 जुलाई 2023 से हमारी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। सारी डिटेल यहाँ पर दी गई है कि हर रोज़ आपको टॉपिक के हिसाब से रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर मिलेगा। रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर का पीडीएफ भी आपको हर रोज़ दिया जाएगा। हर रात नौ बजे आपका टेस्ट भी होगा। सबसे बेस्ट मेथड ये रहता है कि पहले आप किसी टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करिए, फिर उसका टेस्ट भी लीजिए, उसी मेथड से आपको पढ़ाएंगे। पहले आपको रिकॉर्डेड लेक्चर दिया जाएगा, फिर आपको रात नौ बजे उसका टेस्ट भी दिया जाएगा। इसी के साथ कोर्स की बात करें, नब्बे दिनों तक कोर्स चलेगा, पूरा हिंदी साहित्य कवर करवाया जाएगा। पिछले वर्षों के हल प्रश्न पत्र भी आपको उपलब्ध करवाए जाएंगे। समय समय पर आपको अन्य महत्वपूर्ण पीडीएफ इत्यादि भी सेंड की जाती रहेंगी। बाकी देखिए यहाँ पर बात करें, अगर जो शुरू के दस कैंडिडेट रहते हैं उनको यहाँ पर दो सौ का ऑफ रहता है। फीस इसकी एक हज़ार रहेगी। अगर दस कैंडिडेट पूरे हो जाएंगे जल्द ही, उसके पश्चात आपको एक हज़ार रुपये देना पड़ेगा, अन्यथा आपको दो सौ का यहाँ पर ऑफ रहेगा। जो भी जानकारी चाहिए होगी तो यहाँ पर हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है eight two one nine three one two one two nine. यहाँ पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो और सारी जानकारी जुटा सकते हो। तो धन्यवाद, यहाँ पर वीडियो का समापन अब कर लेते हैं।